विश्वास एक रबड की तरह है यह हर गलती के बाद छोटा और छोटा होता जाता है विश्वास करने वाले से ज्यादा बेवकूफ विश्वास तोड़ने वाला होता है क्योंकि वह अपने छोटे से स्वार्थ के लिए एक प्यारे इंसान को खो देता है जो दुनिया पहले समय इधर उधर देखे, उस पर कभी विश्वास मत करो, दिल की गहराईयों से जुड़े व्यक्ती से दूरिया कोई माइने नहीं रखती, नजदीकियां बनाए रखते हैं, तो आपकी इमानदारी और आपसी भरोसा जूट बोलकर भरोसा तोड़ने से बहतर है, सच बोलकर र खुद से ज्यादा भरोसा था, जहां भरोसा होता है, वहां सबूतों की जरूरत नहीं होती, जिंदगी खत्म हो जाती है, मगर जिंदगी से लोगों के गिले शिक्वे खत्म नहीं होते, मेरा भरोसा ऐसे ही नहीं टुटा, मैंने देखा है, तुझे गैरों की बाहों में द समझदार भी इतने हैं कि उनका जूट पकड़ लेते हैं और उनके दिवाने भी इतने हैं कि फिर भी यकीन कर लेते हैं। कोई विश्वास तोड़े तो उसका भी धन्यवाद करो, क्योंकि वही लोग हमें सिखाते हैं कि भरोसा सोच समझ कर करना चाहिए। विश्वास जीतना बड़ी बात नहीं है, विश्वास बनाये रखना बड़ी बात है, परवाह मत करो कि लोग क्या कहते हैं, तुम्हारे घर के खर्चे लोग नहीं तुम खुद उठाते हो, समस्याएं हमारे जीवन में बिना किसी वजह के नहीं आती। उनका आना इशारा है कि हमें अपने जीवन में कुछ बदलना है, काश फिर मिलने की वजह मिल जाए, साथ जितना भी बिताया, वो पल मिल जाए, चलो अपनी अपनी आँखें बंद कर ले। क्या पता ख्वाबों में गुजरा हुआ कल मिल जाए, मुसीबत में अगर मदद मांगो तो सोच कर मागना, क्योंकि मुसीबत थोड़ी देर की होती है, और एहसान जिंदगी भर का, जिंदगी में जितने अच्छे बनते जाओगे, उतने ही ज्यादा इस्तिमाल किये जाओ जिंदगी में सदा मुस्कराते रहिए, कभी अपनों के लिए तो कभी अपने लिए, दो दिन की जिना है, आज हो या कल, खुद को हमें खुद ही संभल जाना है, बुरा वक्त एक ऐसी तिजोरी है, जहां से सफलता के हतियार मिलते हैं, मन्जिल पाना तो बहुत दूर की ब विवाद दोनों को छोड़ दो, स्वाद छोड़ो तो शरीर को फाइदा, विवाद छोड़ो तो संबंधों को फाइदा, बेवजह यूँ खामोश होके बैठा है, ना जाने कौन सा अफसोस लेके बैठा है, ख्वाइशों की पतंग को थोड़ी डील दे, अपने ख्वाब बोलने से अच्छा है, कडवा सच बोला जाए, इससे आपको सचे दुश्मन जरूर मिलेंगे, लेकिन जूटे दोस्त नहीं, महनत का फल और समस्या का हल देर से ही सही, लेकिन मिलता जरूर है, जब तक हार की परवाह करोगे, जीत कभी नसीब नहीं होगी, पैर छूकर हिर्दय को छू जाए, तब उसके हिर्दय से हमारे लिए जो आशीश निकलते हैं, वही सच्चा आशीरवाद है, जीवन में अपमान, असफलता और धोखे जैसी कडवी बातों को सीधे गटक जाए, अगर उन्हें चबाते रहेंगे, यानि याद करते रहेंगे, तो जीव कड़वा ही होगा, जिन्दगी आसान नहीं होती, इसे आसान बनाना पड़ता है, कुछ अंदाज से, कुछ नजर अंदाज से, परिस्थिती बदलना जब मुम्किन ना हो, तो मन की स्थिती बदल लीजिए, सब कुछ अपने आप ही बदल जाएगा, संबंध, बड़े नही होते, उसे संभालने वाले बड़े होते हैं, धनवान वो नहीं होता, जिसकी तिजोरी नोटों से भरी है, बलकि असल में धनवान तो वो होता है, जिसकी जिन्दगी में खूबसूरत रिष्टों की कमी नहीं है, जिन्दगी को कभी तो खुला छोड़ दो जीने के लिए, सिर्फ शब्दों से न करना, किसी के वजूद की पहचान, हर कोई उतना कह नहीं पाता, जितना महसूस करता है, परवाह वो संजीवनी बूटी है, जो कभी रिष्टों को मरने नहीं दे थी, तीन चीजें लंबे समय तक छिप नहीं सकती, सूर्य चंद्रमा और सत्य, मौन और मुसकान, कुंजी है मौन, समस्याएं हल करता है, जबकि मुसकान समस्याओं से बचाती है, कभी कभी बुरा वक्त आपको कुछ अच्छे लोगों से मिलवाने के लिए आता है, मन की शांती पाने का सबसे बढ़िया तरीका है कुछ चीजों को नजर अंदाज करना, दू अच्छा इंसान कभी भी मतलबी नहीं होता, बस वह दूर हो जाता है उन लोगों से जिनको उसकी कदर नहीं होती, जब आप एक कठिन दौर से गुजरते हैं, जब सब कुछ आपका विरोध करने लगता है, जब आपको लगता है कि आप एक मिनट भी सहन नहीं कर सकते हैं, कभी हार न माने क्योंकि यही वह समय और स्थान है जब आपका अच्छा समय शुरू होगा, डर कही और नहीं, बस आपके दिमाग में होता है, कभी कभी हम अकेले में रों लेते हैं, मन हलका हो जाता है,